इसके काफी गूंड रहते हैं विशेशकर इसकी जड़ों में पाए जाने वाले बल्ब में यह पोदा घरों में इसलिए लगा जाता है कि इसकी फोलिएज के करण किसी भी कोने में जहां सनलाइट आती हो वहां लगाते हैं दीवार के साहरे बढ़ता रहता है और बहुत सुन्दर इसकी फोलिएज रहती है देखिए यहां मैंने इसको डेवलोप किया है दसेंजी गमले में और करीब ड़ाई इसको ट्रेलिस दिया है आरेन की जाली से गोल बना कर तो यह पूरा एक हरा गुल दस्त जैसा बन जाता है इसकी स्टेडी ग्रोथ रहती है कटिंग भी करना रहती बीच बीच में और इसका बायन नेचर ऐसा रहता है कि इसकी जब कोई ब्रांच सूख जाती है तो फिर इसको काट कर निकालना रहता है इसकी मिटी और खाद की रिक्वार्मेंट फहती मिनीमल रहती है साधी मिटी थोड़ी रीती मिला के और थोड़ा से गोबर खाद दे दे चल जाता है फीडिंग इसको 2-3 महिने में एक बार करने चल जाता है कटिंग बराबर करते रहे तो शेफ अच्छा लेता रहेगा यहाँ पर मैं इसलिए यह दिखा रहा हूँ कि जो simple पोदे होते उनका arrangement अच्छा करके उन्हें भी अपन हम सुन्दर दिखा सकते हैं जरूरी नहीं कि हम exotic पोदे लें या कोई महेंगे पोदे ही खरीदे simple पोदों से भी बहुत अच्छा arrangement हो सकता है ऐसे और वीडियो के लिए शेर करें लाइक करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद